क्वेश्चन नंबर थर्ड है estimate what part of the figure is coloured and hence find the percent which is coloured. यानी यहाँ पर हमें क्या दे रखा है कि जो कलर पार्ट है उसका हमें परसेंटेज निकालना है, ठीक है। तो हम किस तरह से निकालेंगे इसके परसेंटेज, तो सबसे पहले हम इसको क्या करेंगे, फ्रैक्शन की फॉर्म में लिखेंगे। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट वाले को फ्रैक्शन की फॉर्म में लिखेंगे तो इसके आप इस तरीके से कितने पार्ट कर सकते हैं, ये देखिए इसके फोर पार्ट ही होंगे, एक पार्ट दे रखा है तो इसको फ्रैक्शन की फॉर्म में कैसे लिखेंगे, टोटल कितने पार्ट है फोर और उसमें से वन पार्ट शेड है। अब इसके आप पार्ट इसने कर रखे पहले से one two three four five, तो टोटल तो इसके फाइव पार्ट है, उसमें से शेड कितने हैं थ्री है, इसमें से शेड तो थ्री है और टोटल कितने पार्ट है one two three four five six seven और एट। तो इस तरह से हम इसको पहले किसमें बना लेंगे, फ्रैक्शन में बना लेंगे। अब इजीली ये क्या हो जाएगा, इजीली परसेंटेज में कन्वर्ट हो जाएगा। चलिए करते हैं इसको। तो first fraction one upon four था, इसको परसेंटेज में करने के लिए हम क्या करेंगे, हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर से कटिंग हो जाएगी ट्वेंटी फाइव टाइम, तो ट्वेंटी फाइव परसेंटेज। सेकेंड को हम करेंगे three upon five multiply hundred percent, तो कटिंग होगी ट्वेंटी आएगा, तो ट्वेंटी को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो सिक्सटी परसेंट। इसी तरह से हम नेक्स्ट करेंगे three upon eight multiply hundred percentage. अब हम इसकी कटिंग करेंगे तो फोर से कटिंग करेंगे तो ट्वेंटी फाइव और टू, तो ट्वेंटी फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे सेवेंटी फाइव अपॉन टू। इसको भी हम डिवाइड करके देख लेते हैं, सेवेंटी फाइव को टू से, तो टू थ्री जा सिक्स माइनस किया वन और ये फाइव यहाँ उतरा तो टू सेवन जा फोर्टीन, वन यहाँ पर बच गया, तो क्या आ जाएगा यहाँ पर thirty seven one upon two percent. Question number four है फाइंड। अब इसमें हमको फाइंड करना है और इसके भी तीन, यहाँ पर चार पार्ट दे रखे हैं, fifteen percent of two five zero. तो इसको हम किस तरह से करते हैं, उसके लिए हमें सबसे पहले क्या देखना पड़ेगा, बोर्ड मास का जो रूल है उसको हमें वापस रिमेम्बर करना पड़ेगा कि क्या था, ऑफ का मतलब क्या होता है। तो यहाँ पर अब आप देखिए बोर्ड मास के रूल में क्या होता था, B O D M A S. तो यहाँ पर बी जो था वो ब्रैकेट को शो करता है, ओ का मतलब ही क्या होता है, ऑफ होता है। सबसे पहले हम ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, उसके बाद ऑफ को सॉल्व करते हैं, फिर डिवीजन, फिर मल्टीप्लीकेशन, एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन। तो ऑफ का मतलब ही क्या होता है, जनरली ऑफ का जो मतलब होता है उसका मतलब होता है मल्टीप्लीकेशन, ठीक है। ऑफ का मतलब भी क्या होता है, मल्टीप्लीकेशन होता है।
अब हमारे पास फ़र्स्ट दे रखा है फिफ्टीन परसेंट ऑफ़ ऑफ़ का मतलब होता है मल्टीप्लीकेशन टू फाइव ज़ीरो।
अब आप देखिए यहाँ पर कि जो
परसेंटेज है, उसका मतलब क्या होता है वन अपॉन हंड्रेड। तो यहाँ पर फिफ्टीन और परसेंट की जगह क्या होता है वन अपॉन तो परसेंट की जगह वन अपॉन हंड्रेड हो जाएगा। तो fifteen upon hundred multiply two five zero, अब इसको सॉल्व कर लीजिए, ज़ीरो से ज़ीरो कट हो गया। फिफ्टीन को ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करना है और टेन से उसे क्या करना है, डिवाइड करना है। तो पहले हम इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो मल्टीप्लाई करते हैं। मल्टीप्लाई करने पर आ रहा है three seven five upon ten, जो कि नीचे था। अब इस ज़ीरो को हटाया तो एक डिजिट छोड़कर क्या लग जाएगा, पॉइंट लग जाएगा। तो थर्टी सेवन पॉइंट फाइव इसका आंसर आ रहा है। नेक्स्ट अब आप देखिए one percent of one hour. अब वन हावर का वन परसेंट देखना है तो हम हावर को क्या लिख सकते हैं, मिनट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम हावर को किसमें कन्वर्ट कर लेंगे, यहाँ पर मिनट में कन्वर्ट कर लेंगे। तो एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, सिक्सटी मिनट होते हैं। तो वन परसेंट ऑफ़ सिक्सटी, तो वन अपॉन परसेंट का मतलब क्या होता है, वन अपॉन हंड्रेड। तो वन था और परसेंट होता है वन अपॉन हंड्रेड, तो इस तरह से होगा ये। अब इसको हम कटिंग कर ली हमने, तो ये आ रहा है सिक्स अपॉन टेन। और भी इसकी अगर हम कटिंग कर लेंगे तो क्या आ जाएगा, टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन, थ्री अपॉन फाइव। अब नेक्स्ट देखिए twenty percent, twenty percent, percent का होता है हंड्रेड बन जाएगा नीचे, multiply two five zero zero, two zero से टू जीरो कट हो गए, तो यहाँ आ जाएगा फाइव हंड्रेड। नेक्स्ट है हमारे पास कि seventy five percent of one K G, यानी सेवेंटी फाइव और परसेंटेज हटेगा तो हंड्रेड आ जाएगा नीचे, वन के जी तो वन को ऐसे ही रख लेते हैं हम, तो इसका हो जाएगा सेवेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड, क्योंकि सेवेंटी फाइव वन से मल्टीप्लाई होता है तो ऐसा ही रहेगा। तो ये आ रहा है दो जीरो है तो दो डिजिट यहाँ पर छोड़कर हम लगा लेंगे पॉइंट, तो ये आ रहा है जीरो पॉइंट सेवन फाइव।